केंद्रे मंत्री नरेंद्र सिंग तूमर की बेटे का एक और कथट विडियो सोशल मीडिया पर वारिल हुरा है कथट विडियो में देविंद्र सिंग तूमर इस बार 500 करोड रुपे की चर्चा करते हुए नज़र आ रहे है इस विडियो को कॉंगर्स ने भी शेयर किया है इस बार भी विडियो कॉल करने वाला पूरी बाची को रिकॉड करता नज़रा रहा है पहले आप पूरा विडियो देखिए और कंडी गड़ से भी तो इनको क्या है भाईया उनके पास एवरी मंथ उनका सी ए हमें बताएगा कि 50 सी आ रहे हैं हंड़ है 500 है कितना है तो एवरी मंथ लेना है पहले में मैंने उनको 250 बोला है थीक है 250 बोला है तो उसका आज मेरे बैंक मैनेजर को मिलेगा क्योंकि वह वहां से कनवर्ट करके आपके पास आ गया और आपके पास से वह मुनेड़ों में आप उसको जैसे भी वेजना है आप उनको वेजी तो मुनेड़ों में कम से कम 50 परसेंट रखी है अपना एकुटी स्टेक रखेंगे नो प्रॉब्लम ठीक है ना मनीका मैं आज उनको बोल देता हूं कि जी आप चैनल कीजिए हम रेडी है तो मैं आज शाम तक आपको करके सारा तो बताता हूं ठीक है इस वीडियो को मध्यप्रदेश कॉंग्रिस ने अपने सोशल मीडिया हैंडल एक्स पर पोस्किया और लिखा इसके बाद कॉंग्रिस प्रवक्ता सुप्रिया शुनेत ने इस वीडियो को शेयर किया और लिखा केंद्रिय मंत्री नरेंद्र सिंग तूमर की बेटे का एक और वीडियो वाइरल हूँ था जिसमें वो बिच्वलिये से 100 करोड की लेंडिन पर बात कर रहे थे आज एक और वीडियो आया है जिसमें भाया जी 500 करोड की डिलिंग कर रहे हैं लेकिन पिये मूदी की ED, ID और CBI ने आखे मून ली है बता दें कि इसकतिर वीडियो की पुष्टी लाइव इंदुस्तान नहीं करता है लेकिन मतदान की ठीक पाँच दिन पहले वाइरल इस वीडियो पर CAC की चड़ जरूर उचाला जाएगा एक वीडियो आया है, WhatsApp पे चल रहा है, Social Media की सारे प्लाटफरम पे चल रहा है जिसमें हर महीने 500 करोड तक की राशी लेन देन की बात हो रही है यह काला धन है, जिस काले धन की recovery की बात मोदी जी करते थे कि काला धन आएगा तो 15 लाख रुपया जेब में आएगा हर भारत वासी के आज मध्यपरदेश के निवासियों और भारत के निवासियों के पेट और जेब काट के पैसा ब्रष्टाचारियों के पास जा रहा है मोदी जी कहते थे ना खाऊंगा ना खाने दूंगा और आज रिश्वत खोरी, कमिशन खोरी, मुनाफ़ा खोरी, काले धनकी, हिरा फेरी मध्य प्रदेश में चरम पर चल रही है तो ये सवाल तो मोदी जी से पूछे जाएंगे और मैंने इसलिए कहा कि गेद उनी लोगों के पाले में है कि उनको चुनावायों के पास एक पेटिशन डालनी चाहिए कि ये हमारा अगर गलत है वीडियो तो ये कौन इनके मूपर काले पोतने का काम कर रहा है कि ये जानना नहीं चाहते कि इनके बेटे पर कौन लांचन लगा रहा है ये अगर फरॉड वीडियो बनाया जा रहा है, पर वो ऐसा करेंगे नहीं क्यूंकि चोर की दाड़ी में तिनका है, ऐसा समझ में आ रहा है और दूसरी बात में कहना चाहती हूँ कि कहीं न कहीं ये धृष्टता भी है, कि 500 करोड रुपे महीने की डीलिंग की बात हो और इनका कोई कुछ न बिगार सके, बाल भी बाका न हो, आज कहा है ED, कहा है CBI, कहा है Income Tax, चुनाव आयोग की निश्पक्षता भी कहीं न कहीं ने के गेरे में आएगी, अगर चुनाव आयोग सत्य संग्यान नहीं लेता है, और इसी के साथ साथ, नरेंदर सिंग तोमर को अगर बरखास नहीं किया जाता है, तो क्या किसी भी तरीके की निश्पक्षता संभव हैं, ये बड़े सवाल है जनता की अदालत के, जिनका पादेना चाहिं लेगी